Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको डीप नेक Paded Blouse की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी और मेरे चैनल और वीडियो से रिलेटेड सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो सबसे पहले मैं बैक पार्ट की कटिंग करूंगी। तो बैक पार्ट की कटिंग के लिए मैंने कपड़े को विड्थ वाइज फोल्ड करके रखा हुआ है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है, यहाँ से ओपन साइड है। अब सबसे पहले ऊपर पे हमें आधा इंच का मार्जिन ले लेना है। ये मार्जिन जो शोल्डर में दबेगा उसके लिए है। अब मैं इस लाइन को स्ट्रेट कर दूंगी। देखिए मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया है। अब इस लाइन से नीचे को हमें ब्लाउज़ की रेडी लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो मेरे मेजरमेंट में ब्लाउज़ की जो रेडी लेंथ है वो है 13.5 इंच की। तो 13.5 इंच पे मैंने निशान लगाया। अब इस निशान को भी मैं स्ट्रेट कर दूंगी। तो ये देखिए मैंने इसको भी यहाँ पे स्ट्रेट कर दिया है। अब इसके नीचे हमें आधा इंच का मार्जिन और ले लेना है जो हम बॉटम से डबल फोल्ड करेंगे उसके लिए। तो यहाँ पे आधा इंच पे मैंने निशान लगाया और इस निशान को भी मैं स्ट्रेट कर दिया। देखिए यहाँ मैंने स्ट्रेट कर दिया है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर को भी हमें आधा इंच पे ही एक और निशान लगाना है, क्योंकि यहाँ पर हुक और आइज़ बनेंगी, इसके लिए मैं यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन ले रही हूँ। तो यहाँ पर भी मैंने लाइन खींच दी है। अब ये लाइन से अंदर को हमें मेजरमेंट के लिए निशान लगाना है। तो ये देखिए आधा इंच का जो मार्जिन है इसको हम इंक्लूड नहीं करेंगे। और यहाँ से मैं शोल्डर के लिए निशान लगा रही हूँ। तो ये डीप नेक का ब्लाउज़ है तो इसके शोल्डर्स थोड़े से कम होंगे, तो मैं पाँच इंच पे शोल्डर्स के लिए निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ से नीचे को साढ़े पाँच इंच पे आर्म होल के लिए मैं निशान लगा रही हूँ और इसको ऊपर शोल्डर वाले निशान पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको चार से डिवाइड कर दें और निशान लगा लें। मेरे मेजरमेंट में बस्ट है 32 इंच की, तो उसको चार से डिवाइड करके आया आठ इंच, तो आठ इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया। अब इसको आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ पर कमर के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड करें और एक इंच उसमें एक्स्ट्रा ऐड करें डार्ट के लिए। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में कमर है अट्ठाईस इंच की, उसको चार से डिवाइड किया तो आया सात इंच और एक इंच मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा ले रही हूँ डार्ट के लिए, तो टोटल हो गया आठ इंच। तो आठ इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया है। अब इस निशान को ऊपर बस्ट वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ साइड में मैं डेढ़ इंच का मार्जिन ले रही हूँ जो सिलाई में दबेगा उसके लिए, और इसको स्ट्रेट कर देना है। और ये जो आर्म होल वाली लाइन है इसको भी मैं बाहर को स्ट्रेट ज्वाइन कर दे रही हूँ। अब बैक का आर्म होल कर्व बनाना है, तो उसके लिए जो आर्म होल वाली लाइन है इसके बाहर पे हमें आधा इंच पे एक निशान लगाना है। सभी मेजरमेंट्स के लिए आप आधा इंच पे निशान लगाएं और इसको ऊपर स्ट्रेट लाइन से हमें ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर मैं बैक का आर्म होल कर्व बनाऊंगी, तो उसके लिए मैं यहाँ पे फ्रेंच कर्व यूज़ कर रही हूँ और ये मैंने आर्म होल का शेप बना लिया है। अब यहाँ पे मैं पतले स्ट्रैप वाला ब्लाउज़ बना रही हूँ, तो सिर्फ दो इंच के मुझे ये शोल्डर की विड्थ चाहिए, तो मैं उस हिसाब से यहाँ पे निशान लगाऊंगी। तो देखिए आधा इंच तो यहाँ पर हमारा मार्जिन चला जाएगा दबने में, और दो इंच का शोल्डर की विड्थ चाहिए और आधा इंच का मार्जिन और जाएगा जो नेकलाइन के वहाँ से दबेगा, तो यानी कि टोटल हो गया तीन इंच। तो तीन इंच पे मैंने निशान लगाया।
और यहाँ पे देखिए नेक विड्थ जो है वो दो इंच की आई है। नेक विड्थ हमें ज़्यादा नहीं लेनी है क्योंकि डीप नेक ब्लाउज़ में हम ज़्यादा नेक विड्थ नहीं लेते। अब यहाँ से नीचे को मैं साढ़े दस इंच पे बैक नेक की डीपनेस के लिए निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ से अंदर को हमें साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और इस निशान को दोनों को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इसको ऊपर नेक विड्थ वाले पॉइंट पे भी स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है और यहाँ पर राउंड हमें अपनी नेक लाइन का शेप बना लेना है। अब यहाँ से अंदर को हमें 3.75 इंच पे एक निशान लगाना है और इस पॉइंट से ऊपर को तीन इंच पे आप एक निशान लगा लें और इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दें। अब इस लाइन की दोनों तरफ पे आधा आधा इंच पे एक निशान लगाना है और ऊपर पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो ये एक इंच की यहाँ पर हमारी डार्ट बन गई है, जिसके लिए हमने मार्किंग के टाइम पे कपड़ा एक्स्ट्रा भी बढ़ाया था साइड में। अब यहाँ पर हमें हल्का सा शोल्डर को डाउन करना है, ज़्यादा डाउन नहीं करना है, सिर्फ पॉइंट टू फाइव इंच का, दो पॉइंट तक का हमें सिर्फ इसको डाउन करना है। और ये मैंने डाउन कर लिया। अब यहाँ पे आधा इंच का मार्जिन भी आप ले लें जो सिलाई में दबेगा। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ पे भी इसको कट करके ओपन कर लें। तो ये देखिए बैक के दो पार्ट्स हमारे यहाँ पे बन के तैयार हो गए हैं। अब मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूँगी। तो फ्रंट पार्ट की कटिंग के लिए मैंने बचा हुआ यहाँ से कपड़ा लिया हुआ है और इसको भी विड्थ वाइज फोल्ड किया हुआ है। यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है। अब सबसे पहले ऊपर पे हमें आधा इंच का मार्जिन ले लेना है जो सिलाई में दबेगा और इस लाइन को स्ट्रेट कर देना है। अब इस लाइन से नीचे को लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो देखिए जितनी भी आपके ब्लाउज़ की रेडी लेंथ है आप उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लीजिए, क्योंकि फ्रंट वाला पार्ट एक इंच थोड़ा सा बड़ा होता है। तो देखिए 13.5 इंच की लेंथ थी मेरे मेजरमेंट में, तो मैंने 14.5 इंच पे निशान लगाया और आधा इंच पे और निशान लगा लेना है जो मार्जिन साइड में दबेगा उसके लिए। अब इन लाइंस को मैं स्ट्रेट कर दूंगी। अब यहाँ पर बाकी के मेजरमेंट्स वैसे ही लगेंगे जैसे हमने बैक में लगाए थे, जैसे कि पाँच इंच पे शोल्डर, साढ़े पाँच इंच पे आर्म होल का निशान और इन दोनों को मिला दिया। अब यहाँ पर बस्ट के लिए निशान लगाना है तो बस्ट मैंने आठ इंच पे निशान लगाया था और इसको आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया था। अब यहाँ पे देखिए जब हमारा यहाँ पे प्रिंसेस कट आएगा और उसको हम ज्वाइन करेंगे तो उसके लिए आधा आधा इंच का मार्जिन चाहिए जो सिलाई में दबेगा, तो यानी कि टोटल एक इंच का मार्जिन चाहिए। तो एक इंच का कपड़ा मैं यहाँ साइड में एक्स्ट्रा और बढ़ा लूँगी और इसको ऐसे ज्वाइन कर दिया। अब यहाँ पे कमर के लिए जितनी भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड करें और निशान लगा लें। जैसे मेरी कमर अट्ठाईस इंच है तो अट्ठाईस को चार से डिवाइड करने के बाद आया सात इंच, तो सात इंच पे मैंने यहाँ पे एक निशान लगा लिया है। अब जैसे कि ये 32 साइज़ का ब्लाउज़ है तो यहाँ पे मेरा जो कट आएगा वो डेढ़ इंच का आएगा, तो इसलिए मैं यहाँ पे डेढ़ इंच का कपड़ा और बढ़ाऊंगी। प्लस उसको जब हम ज्वाइन करेंगे तो दोनों तरफ से आधा आधा इंच का मार्जिन जाएगा, तो एक इंच और बढ़ जाएगा, यानी कि टोटल ढाई इंच का कपड़ा मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा बढ़ाऊंगी। तो देखिए ढाई इंच पे मैंने निशान लगा लिया। अब इस पॉइंट को ऊपर बस्ट वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से हम ज्वाइन कर देंगे और साइड में डेढ़ डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन भी बढ़ा लेना है जो सिलाई में दबेगा।
अब यहाँ पे मैं आर्म होल कर्व बनाऊंगी। तो अभी मैं बहुत हल्का सा आर्म होल कर्व बना रही हूँ, ये फिटिंग का नहीं है क्योंकि इसको मैं बाद में जब ज्वाइन करेंगे प्रिंसेस कट उसके बाद ये टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, तो इसको बाद में ट्रिम कर लेंगे। अब यहाँ से नेक विड्थ के लिए दो इंच पे निशान लगाना है और अब नेक की डीपनेस जो है, फ्रंट नेक की डीपनेस वो मैं छः इंच की रख रही हूँ। छः इंच पे निशान लगाया और यहाँ से अंदर को 2.75 इंच पे एक निशान लगाएंगे और इन सभी पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पे नेक का आप शेप बना लें, राउंड शेप। अब यहाँ पे हमें 0.25 इंच का हल्का सा शोल्डर डाउन करना है और आधा इंच का मार्जिन भी ले लेना है। इसके बाद यहाँ से शोल्डर वाले हिस्से से नीचे को हमें बस्ट पॉइंट या फिर टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है। तो ये मेरे मेजरमेंट में है साढ़े नौ इंच का, तो साढ़े नौ इंच पे मैंने निशान लगाया। अगर आप बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो दस या फिर साढ़े दस इंच पे निशान लगा सकते हैं। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से अंदर को कितनी दूरी पे निशान लगाना है इसका फॉर्मूला है। देखिए जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको 10 से डिवाइड कर दें और उसमें आधा इंच का मार्जिन ऐड करें जो सिलाई में दबेगा। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में बस्ट साइज़ है 32 इंच, उसको मैंने 10 से डिवाइड किया तो 3.2 इंच आया और उसमें आधा इंच का मार्जिन ऐड किया तो आया 3.75 इंच। तो 3.75 इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगाया। देखिए अब जितना निशान हमने यहाँ पर लगाया उससे 0.25 इंच कम हमें यहाँ बॉटम में निशान लगाना है। तो ऊपर पे मैंने यहाँ पे 3.75 पे लगाया तो यहाँ नीचे पे मैं 3.5 इंच पे निशान लगा रही हूँ, यानी कि साढ़े तीन इंच पे निशान लगा रही हूँ। अब इन दोनों पॉइंट्स को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इस लाइन के बाहर की तरफ को हमें डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है। अब इस पॉइंट से ऊपर को भी हमें डेढ़ इंच पे ही एक निशान और लगाना है, जो दोनों को ज्वाइन कर देना है। अब इस लाइन को हमें हल्का सा, बहुत हल्का सा घुमाव देते हुए ऊपर यहाँ पर ज्वाइन करना है, टॉप में इस लाइन की, सेंटर वाली लाइन की। देखिए बहुत हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन करना है। अब इस लाइन को, ये जो आर्म होल वाला हिस्सा है यहाँ पर, यहाँ पर हमें ज्वाइन करना है और बहुत हल्का सा घुमाव देते हुए इसको ज्वाइन करना है। और यहाँ पर हल्का सा राउंड शेप आप दे दें इसमें, तो ये प्रिंसेस कट का शेप बन के तैयार हो गया है। अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है मार्किंग के ऊपर ही। तो ये कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब सेम इसी तरह से हमें अस्तर के कपड़े में भी कट कर लेना है, लेकिन अस्तर के कपड़े में हम इस तरह से दो पार्ट्स कट करेंगे फ्रंट के, जिसमें से एक पार्ट हमारा अस्तर के लिए लगेगा और दूसरे पार्ट में हम कप ज्वाइन करेंगे। और ये जो बैक वाला पार्ट है इसका हमें सिर्फ एक बार कट करना है अस्तर के कपड़े का। तो मैं आपको कटिंग करके दिखा देती हूँ। तो देखिए मैंने इसकी कटिंग यहाँ पे कर ली है और देखिए बैक वाले को मैंने सिर्फ एक बार कट किया है और ये फ्रंट वाले को मैंने देखिए फ्रंट के सेम इसी तरह से दो पार्ट्स कट किए हुए हैं। और ऐसे ही ये छोटे वाले हिस्से का भी मैंने दो पार्ट्स कट किए हुए हैं।
अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ। तो स्टिचिंग के लिए देखिए मैंने फ्रंट पार्ट लिया हुआ है और अभी एक पार्ट अस्तर का लिया है, ये जो दूसरा वाला है इसको अलग हटा दिया है और मेन कपड़े को अस्तर के ऊपर इस तरह से मैंने रख दिया है। सेम इसी तरह से बाकी के जो दो छोटे वाले पार्ट्स हैं इनमें भी मैंने अस्तर के ऊपर कपड़े को रखा है। अब इसके चारों तरफ पे हमें कच्ची सिलाई लगा के दोनों कपड़ों को ज्वाइन कर देना है। सेम इसी तरह से बैक वाले पार्ट में भी अस्तर को हमें ज्वाइन कर देना है। तो देखिए मैंने कच्ची सिलाई लगा के इन दोनों कपड़ों को ज्वाइन कर दिया है। अब हमें इसकी नेक लाइन की कटिंग कर लेनी है। तो देखिए नेक लाइन की कटिंग भी मैंने यहाँ पे कर ली है। अब हमें इन दोनों छोटे पार्ट्स को ज्वाइन करना है। तो इसको मैं इस तरह से पलट के रखूँगी और यहाँ बॉटम की तरफ से हम इसको सिलना स्टार्ट करेंगे और इस तरह से मिलाते हुए हमें इसमें आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ नीचे की तरफ से मैं इसको स्टार्ट कर रही हूँ और कपड़े को मिलाते हुए रखा और आधा इंच की दूरी पे इसमें सिलाई लगा ली। सेम इसी तरह से हमें दूसरा पार्ट भी ज्वाइन कर लेना है। तो देखिए मैंने दोनों पार्ट्स यहाँ पे ज्वाइन कर लिए हैं। अब सेम इसी तरह से जो दूसरा अस्तर का पीस था उसमें भी मैंने दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर लिया है। अब मैं आपको इसमें कप को अटैच करना बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे रॉन्ग साइड है कपड़े की और यहाँ शोल्डर की तरफ से हमने जो टक्स पॉइंट पे निशान लगाया था वो साढ़े नौ इंच पे लगाया था और ऊपर से आधा इंच का मार्जिन भी था, तो यानी कि दस इंच पे मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। सेम इसी तरह से दस इंच पे दूसरी तरफ पे भी निशान लगा लेना है। अब इन पॉइंट्स पे हमें यहाँ पे कप को अटैच करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं कप को अटैच करूँगी। तो ये मैंने एक कप लिया हुआ है और इसको सेंटर से फोल्ड किया और एक फोल्ड हमें और कर देना है और इसका सेंटर मार्क कर लेना है। सेंटर मार्क करने के बाद आप इस कप को इस तरह से पीछे की तरफ को पलट दें एक बार और इस पॉइंट पे यहाँ पे रॉन्ग साइड की तरफ पे कपड़े की कप के सेंटर पॉइंट को और ये निशान को हमें एक दूसरे के साथ मिलाना है और फिर यहाँ पर इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरह से नीचे स्ट्रेट मैं आधे हिस्से में सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें इस कप को वापस से पीछे की तरफ को पलट देना है, यानी कि सीधा कर देना है। सेम इसी तरह से दूसरा कप भी मैंने यहाँ पे सिल दिया और इसको भी सीधी तरफ को मैं इस तरह से पलट दे रही हूँ। अब कप को ज्वाइन करने के बाद इसके ऊपर हमें जो फ्रंट वाला दूसरा पार्ट है उसको रखना है मिलाते हुए। ध्यान है दोनों की सीधी तरफ दूसरे के मुंह करते हुए होना चाहिए और जो कप है वो नीचे की तरफ को होना चाहिए। इस तरह से हम रखेंगे और ध्यान रहे शोल्डर से शोल्डर मिले हुए होने चाहिए। सिलाई लगाने से पहले आप इसको एक बार पिन से सिक्योर कर लें। अब हमें क्या करना है, इसकी जो नेकलाइन है इसमें आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि अस्तर और मेन कपड़ा ज्वाइन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगा ली है।
और इसके बाद हमें इसकी नेक लाइन को कट कर लेना है। तो देखिए इसकी नेक लाइन मैंने कट कर ली है। अब जहाँ पर भी सिलाई लगाई वहाँ पे छोटे छोटे से कट्स लगा लें आप। और उसके बाद ये अस्तर के कपड़े को पीछे की तरफ को हमें पलट देना है। और आप देख सकते हैं कप भी अच्छे से ज्वाइन हो चुका है, कप दोनों कपड़ों के बीच में आ गया है। इसके बाद हमें इसकी नेकलाइन में अच्छे से प्रेस कर लेनी है और फिर इसमें टॉप स्टिच लगा लेना है, जिससे अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए मैंने इसमें टॉप स्टिच लगा ली है। और अब हमें क्या करना है, ये देखिए यहाँ पीछे से आप देखेंगे कि जो कपड़ा है ये थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, अस्तर वाला कपड़ा। तो इसको बराबर करने के लिए आप एक चारों तरफ से इसमें कच्ची सिलाई लगा लें और इसके बीचों बीच भी एक कच्ची सिलाई आप लगा लें, जिससे ये कपड़ा अच्छे से आपस में बैठ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसके चारों तरफ से कच्ची सिलाई लगा ली और सेंटर में भी लगा ली है। फ्रंट पार्ट बन के तैयार हो गया है। अब मैं बैक पार्ट की स्टिचिंग करूँगी। तो बैक पार्ट की स्टिचिंग के लिए देखिए मैंने दोनों पार्ट्स लिए हैं। सबसे पहले इसकी डार्ट्स हमें सिलनी है। तो ये जो सेंटर वाली लाइन थी इसको इस तरह से हम पकड़ेंगे और फोल्ड कर देंगे कपड़े को, और जो मार्किंग है इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर डार्ट में मैंने सिलाई लगा ली और सीधी तरफ से ये इस तरह से दिखेगा। अब मैं यहाँ पर प्लेकेट बनाऊंगी। तो प्लेकेट बनाने के लिए मैंने दो कपड़े की पट्टी ली हुई है और एक जो छोटा वाला है उसकी जो विड्थ है ये मैंने ढाई इंच की ली है और दूसरे वाले की विड्थ मैंने यहाँ पे तीन इंच की ले रखी है। तो जिस हिस्से में हमारा हुक अटैच होगा उसमें हमें ढाई इंच वाली पट्टी लगानी है इस तरह से, और जिस हिस्से में आइज़ बनेंगी वहाँ पर हमें तीन इंच की पट्टी लगानी है। अब इन दोनों में हमें स्ट्रेट सिलाई लगा देनी है आधा इंच की दूरी पे। तो देखिए ये पहले ढाई इंच वाली पट्टी वाला हिस्सा मैं ले रही हूँ और इसमें मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी। अब सिलाई लगाने के बाद इसको हम इस तरह से रॉन्ग साइड की ओर को पलट देंगे और पलटने के बाद इसका जो ये जो मार्जिन है इसको अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे और ये देखिए ये इसको सेंटर से फोल्ड कर देंगे कपड़े को। बिल्कुल सेंटर से फोल्ड करने के बाद इसको हम एक बार और पूरे कम्प्लीटली फोल्ड कर देंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि कोई भी कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं बढ़ा है। अब इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। इसमें सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर जो इसकी पीछे की तरफ है यहाँ पे हम हाथ से तुरपाई कर देंगे और यहाँ पे साइड में जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देना है। इसके बाद जो हमने तीन इंच वाली पट्टी ली थी उस वाले में हमें सिलाई लगानी है। तो पहले हम आधा इंच की दूरी पे इसमें भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको भी आप रॉन्ग साइड की तरफ को एक बार पलट दें और फिर देखिए मार्जिन को अंदर को फोल्ड किया और ये जो यहाँ साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हमें पहले आधा इंच का फोल्ड करना है और फिर ये जो सिलाई आई हुई है यहाँ तक का फोल्ड हम एक बार और कर देंगे। तो यहाँ पे फोल्ड करने के बाद आप देखेंगे कि सीधी तरफ से कपड़ा हमारा एक इंच का एक्स्ट्रा बढ़ गया है। अब यहाँ पर हमें इसके कोने पे सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को आप ट्रिम कर लें और ये देखिए प्लैकेट बन के तैयार हो गया। ये एक दूसरे के ऊपर इस तरह से यहाँ पे बन जाएगा।
इसके बाद हमें इसकी नेकलाइन बनानी है। तो नेकलाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे उरेब पट्टी ली है और उरेब पट्टी को हमें इसके नेकलाइन में इस तरह से यहाँ पे मिलाते हुए रखना है और इसमें आधा इंच की दूरी पे सिलाई लगानी है। सेम इसी तरह से दूसरी तरफ में भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसकी नेकलाइन में सिलाई लगा दी है। अब हमें फ्रंट और बैक के शोल्डर्स को ज्वाइन करना है। तो ये मैंने फ्रंट पार्ट लिया और इसके शोल्डर्स कैसे ज्वाइन करने देखिए, ये जो बैक पार्ट की पट्टी है इसको हम बाहर की तरफ को टर्न करेंगे और ध्यान रहे दोनों की सीधी तरफ एक दूसरे की मुँह करते हुए होनी चाहिए। और ये जो फ्रंट वाले का कोना है ये यहाँ सिलाई मार्जिन से इस तरह से हमें ज्वाइन करना है और इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मिलाते हुए आधा इंच की दूरी पे आप सिलाई लगा लें और मैंने इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब कपड़े को हम सीधी तरफ को पलटेंगे और पलटने के बाद देखिए ये मार्जिन को अंदर को फोल्ड करेंगे और जो ये बैक वाले पार्ट की उरेब पट्टी है उसको हमें डबल फोल्ड कर देना है। जैसे हम बाकी नेकलाइन बनाते हैं डबल फोल्ड करके, सेम उसी तरह से हमें इसकी नीचे तक नेकलाइन को बना लेना है। और शोल्डर वाले हिस्से में आप देखेंगे बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ फ्रंट और बैक का हमारे शोल्डर ज्वाइन हो गए हैं। तो देखिए नेकलाइन मैंने बना ली है यहाँ पर और शोल्डर भी ज्वाइन कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैं इसको एक बार पिन से अटैच कर दे रही हूँ। इसके बाद आप देखेंगे कि फ्रंट वाला पार्ट थोड़ा सा आर्म होल की तरफ से बड़ा है बैक से, तो हम बिल्कुल इसको मिलाते हुए अच्छे से रखेंगे और जितना भी फ्रंट पार्ट एक्स्ट्रा होगा आर्म होल की तरफ से उसको कट कर लेंगे। इसके बाद आप ये फ्रंट वाले को इस तरह से अलग से रख लें और जो हमारा यहाँ पे आर्म होल की तरफ से देखेंगे आप यहाँ पे ऊपर नीचे भी हो रहा है, तो इसको भी हमें आधा इंच का ट्रिम करके इसको बराबर कर लेना है। इसके आर्म होल्स को ट्रिम करने के बाद हमें दोनों फ्रंट और बैक को मिलाते हुए रखना है और नीचे से भी देखिए थोड़ा सा कपड़ा टेढ़ा हो रहा है तो इसको भी हम आधा इंच का ट्रिम करके बराबर कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने उरे पट्टी ली है और इसके आर्म होल्स में मैं फिनिशिंग दे दूँगी। तो देखिए मैंने इसके आर्म होल्स बना लिए हैं और अब मैं ये फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ और इसका जो बॉटम वाला हिस्सा है इसको हमें डबल फोल्ड करना है। तो उसके लिए मैंने दो इंच चौड़ी एक पट्टी ली हुई है और इसके ऊपर मैं यहाँ पर रख के इसमें सिलाई लगा दूँगी और इसको डबल फोल्ड कर दूँगी। इसके बाद मैं इसमें यहाँ पर नीचे डिज़ाइन के लिए पॉम पॉम लेस भी लगा रही हूँ। सेम इसी तरह से बैक वाले पार्ट को भी हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो देखिए मैंने इसके बॉटम में डबल फोल्ड कर दिया और इसमें लेस लगा दी है। अब इसके सेंटर में जो सिलाई हमने कच्ची सिलाई लगाई थी इसको उधार देना है हमें और साइड में अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग सिलाई लगा लेनी है।